Subscribe our channel and press the bell icon and never miss any update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने प्यारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो में बताने वाला हूँ डिग्री पार्ट वन में एडमिशन हेतु यूज़र नेम और password kaise create करेंगे, क्योंकि आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है कि सर हम ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी के B A B S C B com degree part one में एडमिशन लेना चाहते हैं, इसके लिए यूज़र नेम और password मांगा जाता है, तो वो यूज़र नेम और password हम कैसे create करेंगे, कहाँ से create करेंगे, इसके संदर्भ में वीडियो अपलोड करिए। तो ये वीडियो उसी के संदर्भ में है। आप लोगों को इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखना है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। इससे ये होगा जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा। तो दोस्तों, यूज़र नेम और password create करने के लिए सबसे पहले आपको यूनिवर्सिटी के official site W W W dot L N M U university dot in पर आना है। वैसे इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, इस साइट पे आना है, ठीक है। इसके बाद नीचे आना है और यूजी पीजी के सेक्शन में आपको दिखाई देगा application for UG admission 2020, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करिएगा तो आपके सामने अगला पेज कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। यहाँ पे आप लोगों को इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा, आपको इंस्ट्रक्शन पढ़ना है तो ओपन करके पढ़ सकते हैं, अन्यथा यहाँ पे नीचे में आपको साइड में I agree का ऑप्शन दिया रहेगा, तो I agree पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है। इसके बाद पॉपअप हट जाएगा और एडमिशन हेतु जो होम पेज है वो आपको शो अप हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे देखिए, एडमिशन के लिए आपको यूजर नेम और password मांगा जाता है, लेकिन है तो नहीं, तो create kaise करेंगे, नीचे आना है, ठीक है। नीचे आने के बाद देखिएगा रजिस्ट्रेशन फॉर न्यू यूजर, तो इस पर आप लोगों को क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद आपके यहाँ पे आपको क्रिएट यूजर का जो पेज है वो शो अप होगा। यहाँ पे स्टूडेंट का पूरा नाम, ये यूजी के लिए एडमिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वो ऑलरेडी सेलेक्ट रहेगा। स्टूडेंट के ईमेल आईडी और स्टूडेंट का मोबाइल नंबर यहाँ पे टाइप करना है, अर्थात तीन चीज़ आपको यहाँ पे टाइप करना है, पूरा नाम, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर। इसके बाद साइन अप करना है। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैंने स्टूडेंट का पूरा नाम, उनके ईमेल आईडी और उनका मोबाइल नंबर यहाँ पे टाइप कर दिया हूँ। उसके बाद साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप पे जैसे ही क्लिक करिएगा तो स्टूडेंट के मोबाइल नंबर पे चार अंकों का ओटीपी भेजा जाएगा। उस एट, उस ओटीपी को यहाँ पे टाइप करके वेरीफाई करना है। यहाँ पे मैंने स्टूडेंट का जो ओटीपी है यहाँ पे टाइप कर दिया हूँ। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को वेरीफाई दिख रहा होगा, वेरीफाई पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे ही वेरीफाई पे क्लिक करिएगा तो आपसे यहाँ पे एक तो यहाँ पे आप लोगों का फ़ोटो और सिग्नेचर मांगा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे फ़ोटो और सिग्नेचर आप लोगों को अपलोड करना है। तो चलिए मैं फ़ोटो और सिग्नेचर पहले अपलोड कर देता हूँ, उसके बाद कैप्चा कोड टाइप करके आगे का प्रोसेस मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो यहाँ पे चूज पिक्चर पे क्लिक करना है और उसका फ़ोटो आप जहाँ रखे होंगे वहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है उनके फ़ोटो को। तो चलिए मैं उनका फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसका फ़ोटो जो है वो सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद अपलोड फ़ोटो पे क्लिक करना है। अपलोड फ़ोटो पे मैं क्लिक कर देता हूँ तो ये देखिए फ़ोटो जो है वो अपलोड हो चुका है। अब यहाँ पे आप लोगों को सिग्नेचर चूज करना है, तो सिग्नेचर चूज पे क्लिक करेंगे और इसके बाद जो है उनका सिग्नेचर सेलेक्ट करना है। तो चलिए मैं उनका सिग्नेचर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इसका सिग्नेचर सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे अपलोड का ऑप्शन दिख रहा होगा, अपलोड कर देना है। देखिए अपलोड हो रहा है, तो थोड़ा वेट कर लीजिए, ये टाइम लगा रहा है। तो देखिए सिग्नेचर अपलोड सक्सेसफुली हो चुका है। तो दोस्तों इसके बाद ये जो कैप्चा कोड है इसको यहाँ पे टाइप करना है, ठीक है। तो मैंने कैप्चा कोड यहाँ पे टाइप कर दिया। इसके बाद साइन अप पे क्लिक करना है। तो साइन अप पे जैसे ही क्लिक करिएगा तो आपका जो यूज़र नेम और password है वो क्रिएट हो जाएगा। जैसा आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, कंग्रेचुलेसन रोहन। इसके बाद देखिए यहाँ पे उनका योर यूज़र नेम भी बता दिया गया है और आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे भी मैसेज चला गया होगा इसका, ठीक है। तो इसको क्या करना है, तो आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लेना है ताकि याद रहे। तो चलिए मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ और आगे का प्रोसेस मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखिए यूज़र नेम और password दोनों सेम ही रहेगा पहले पहले बार जब यहाँ से create करिएगा तो। और ये यूज़र नेम और password डालने के बाद जब आप एडमिशन फॉर्म फिलअप करेंगे तो वहाँ पे password बदलने का ऑप्शन दिया जाता है, वहाँ पे आपको password बदल लेना है, ठीक है। तो इसके बारे में मैं पहले वीडियो बना दूंगा, उसके बाद कैसे फिलअप करना है ये भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो ये तो रहा यूज़र नेम और password कैसा कैसे बनाते हैं वो। अब मैं आप लोगों को अगले वीडियो में ये भी बता दूंगा कि आप यूज़र आईडी और password की सहायता से एडमिशन फॉर्म फिलअप अपने मोबाइल से कैसे करेंगे आसानी पूर्वक, ये मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो अगले वीडियो का इंतजार करिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। इससे ये होगा कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।